अरे यार ये सबके सब लोग कहाँ पर गायब हो गई? मैं कब से इन्हें ढूंढ रहा हूँ। ये क्या, ये लोग तो यहाँ पर है। अरे फ्रैंकलिन भैया ये तो बहुत ही गलत बात है, आप लोग सुबह सुबह उठ के एक्सरसाइज कर रही हो और मुझे किसी ने उठाया भी नहीं, मुझे भी एक्सरसाइज करनी थी।
अरे ऐसा थोड़ी है, हम तुम्हें उठाने आए थे।
अरे रहने दो, झूठ मत बोलो, मैं सब जानता हूँ।
shinchan ये नाटक करना बंद कर दे, दस बार ही तुझे उठाने आए थे हम लोग।
अरे हाँ shinchan भैया, फ्रैंकलिन भैया एकदम सही बोल रहे हैं, हम आपको बहुत बार उठाने आए थे। मिंचन एक तो तुम झूठ बोलना बंद कर दो।
एक मिनट, क्या क्या झूठ बोला मिंचन ने? मैं भी था वहां पर, हम लोगों ने तुझे बहुत बार उठाया।
अरे मैं उठाने की बात कर ही नहीं रहा हूँ, मिंचन बोल रहा है कि मैं घोड़े बेच के सो रहा था, पर मेरे पास तो कोई घोड़ा है ही नहीं।
ओ भाई साहब, उसका वो मतलब नहीं था, मतलब बस इतना है कि तू उठ नहीं रहा था।
अरे तो सीधे बोलो ना, ये घोड़े बेचने की क्या जरूरत थी इसमें?
तुझे समझ में नहीं आया, ये एक कहावत है। और shinchan तुझे थोड़ा डिसिप्लिन में रहना चाहिए, तू अभी एक पुलिस वाला है, ऐसे करेगा तो कैसे चलेगा?
अरे रहने दो रहने दो, अब मैं इतना भी खास नहीं हूँ।
हम तुम्हारी तारीफ नहीं कर रहे भाई, थोड़ा समझ हमारी बात को।
अरे छोड़ो ना फ्रैंकलिन भैया, अब तो एक्सरसाइज हो गई है ना, और shinchan भैया भी उठ गए।
उठ तो गया है, पर क्या मतलब अब इसका? जल्दी उठता तो ये भी एक्सरसाइज कर लेता ना। हमें अपनी बॉडी को हमेशा मजबूत रखना चाहिए। एक मिनट, किसका कॉल आ रहा है? ओ भाई साहब, सर, यस सर, मतलब गुड मॉर्निंग।
हाँ हाँ वो सब ठीक है। फ्रैंकलिन मेरी बात सुनो, मेरे पास तुम तीनों के लिए एक मिशन है।
मिशन? अभी?
हाँ अभी नहीं तो कभी, पता नहीं कहाँ से, पर बीच पर एक शिप आके अटक गई है, किसी को नहीं पता कि वो कहाँ से आई है। मुझे तो ये डर है कि किसी ने उसे जानबूझ के वहां तो नहीं छोड़ा। तुम जाके इंस्पेक्शन करो, आखिर में मामला क्या है।
अच्छा ठीक है सर, काम हो जाएगा। shinchan मिंचन मेरी बात सुनो, सर ने हमें एक नया मिशन दिया है, इसलिए हमें थोड़ी देर में निकलना होगा। तुम दोनों जल्दी से कपड़े पहन के तैयार हो जाओ, मैं भी जाके तैयार हो जाता हूँ। तो गाइस कपड़े पहन के हम लोग हो चुके हैं तैयार, अब चलते हैं फटाफट से। अगर सर को पता चला ना कि हमने पहुंचने में देरी कर दी थी तो वो बहुत चिल्लाएंगे। तुम दोनों तैयार हो ना?
अरे आपको क्या लगता है हम लोग किसी फैंसी ड्रेस कंपटीशन में जा रहे हैं क्या?
अरे हाँ बस वही पूछ रहा था ना मैं, इसमें क्या हो गया?
चलो फ्रैंकलिन भैया भी निकलते हैं, हमें देर नहीं करनी चाहिए।
हाँ वैसे तू बोल तो सही रहा है, हमें अपना काम और अच्छे से करना होगा। कितना टाइम हो गया, हमें एक प्रमोशन तक नहीं मिला है।
हाँ ये बात तो है, आपने ऐसा कुछ किया भी नहीं है अभी तक।
ऐसा मत बोल चॉप, काम तो मैंने अच्छे अच्छे किए हैं, काफी टाइम से ऐसा कोई काम आया ही नहीं है। अब इसमें मैं क्या कर सकता हूँ? मैं खुद लोगों को जाके बोलूंगा थोड़ी कि तुम क्राइम करो, मैं तुम्हें आके पकड़ूंगा ताकि मेरा प्रमोशन हो सके।
अरे ऐसा थोड़ी ना कोई करता है।
हाँ मैं भी वही बोल रहा हूँ, ऐसा कोई नहीं कर सकता ना, और ये अच्छी बात भी नहीं है।
अरे नहीं नहीं, ये बात तो आपने एकदम सही बोली।
चलो यार जल्दी से बैठो, फटाफट निकलते हैं यहाँ से।
वैसे मुझे तो पता ही नहीं है कि हम लोग जा कहाँ पर रहे हैं और क्यों रहे हैं।
रुक अभी तेरे दोनों सवालों का जवाब देता हूँ। जा हम लोग इसलिए रहे क्योंकि सर ने हमें एक मिशन दिया है, किसी चीज का इंस्पेक्शन करना है।
अरे पर किस चीज का?
कोई तो शिप है जो अचानक से एक बीच पर आके अटक गई है, अब वो कहाँ से आई है किसी को कोई आइडिया नहीं है, और किसी ने उसे आते हुए भी नहीं देखा।
अरे तो इसमें प्रॉब्लम क्या हो गई? शिप तो पानी के पास ही होगी ना।
वाह चॉप यार, तूने तो हम सबको बेवकूफ साबित कर दिया। कहाँ थे आप ज्ञानी बाबा?
अरे यार ऐसे मजाक मत उड़ाया करो।
तू बात ही ऐसी करता है, मजाक ही उड़ेगा ना। शिप को कहीं रखा जाना चाहिए तो वो तो पोर्ट होना चाहिए, ऐसे खुला हम किसी भी बीच पर थोड़ी पड़ी रहती है।
अरे हाँ फ्रैंकलिन भैया आप एकदम सही बोल रही हो, पर मुझे ये समझ नहीं आ रहा है इतनी बड़ी शिप को किसी ने आते हुए कैसे नहीं देखा। पक्का कुछ तो गड़बड़ है, किसी ने वो जानबूझ के वहाँ पर रखी है। अरे नहीं, कहीं उसके अंदर कोई बॉम्ब तो नहीं है ना?
अरे यार shinchan एक तो जोर से बोलना बंद कर दे तू, ऐसे अचानक से बोलता है मैं डर जाता हूँ। और तेरी बात सही भी हो सकती है, क्या पता उसके अंदर बॉम्ब हो, हमें थोड़ा संभल कर काम करना होगा।
अरे फिर तो आप लोग ही देखना, मैं दूर ही खड़े रहूंगा।
वाह यार चॉप, तू क्या साथ देता है हमारा, जिसमें मजा आता है वो काम सबसे पहले करता है और जिसमें थोड़ा भी खतरा रहता है वो अपने पैर पीछे कर लेता है।
अरे हाँ, वो भी चारों के चारों पैर।
shinchan मेरे चार पैर ही है, मैं क्या करूँ?
अरे तो मैंने कब बोला कि तुम्हारे आठ पैर ही। अरे shinchan भैया, अगर चॉप के आठ पैर होते ना तो वो तो ऑक्टोपस होता, कुत्ता थोड़ी ना होता।
तुम लोग मेरा मजाक उड़ा रहे हो, ये बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं है।
ऐसा कुछ नहीं है चॉप, वो लोग बस टाइम पास कर रहे हैं, कोई गंदा मजाक नहीं उड़ाया तेरा।
दो दो आप भी उनका ही साथ दो, और जब मिंचन बोलता है आप तो उसके चमचे ही बन जाते हो।
वाह वाह चॉप, कल को तू मिंचन को मेरा चमचा बोल रहा था, आज मुझे उसका चमचा बोल रहा है। डिसाइड कर ले भाई।
मुझे कुछ डिसाइड नहीं करना, मुझसे बात ही मत करो कोई।
अरे ये देखो फ्रैंकलिन भैया, हम लोग पहुंच गए। सर तो एकदम सही बोल रहे थे, यहाँ पर तो बहुत बड़ी शिप है।
भाई साहब ये क्या लोचा है यार, अब तो मुझे और डाउट हो रहा है, इतनी बड़ी शिप को कोई कैसे नहीं देख सकता यहाँ पर आते हुए।
अरे मुझे तो लगता है ये एक भूतिया शिप है, अचानक से गायब होके यहाँ पर आ गई होगी।
देख shinchan, भूत वूत जैसा कुछ नहीं होता, ये सब अपने दिमाग से निकाल दे। ये देखो, एक तो लोगों का प्रॉब्लम यही है, ऐसी कोई भी चीज देख लेना तो वहां पर जाके फोटो वोटो खींचना चालू कर देते हैं। तुम लोग देख रहे हो?
अरे हाँ हम लोग देख रहे हैं, मैं तो बोलता हूँ उनको वहां से हटा दो, ये जगह खतरनाक हो सकती है।
हाँ यार तू एकदम सही बोल रहा है, रुक मैं बात करके आता हूँ। ओ भाई साहब, भाई साहब, अबे बहरे हो क्या? मेरी बात सुनिए प्लीज, यहाँ से दूर हट जाइए, आपको फोटो वगैरह लेना है तो दूर जाकर लीजिए, ये जगह थोड़ी सी रिस्की है।
मैं तो इधर से ही लेगा, तेरे को क्या करने का है?
इसलिए गाइस है ना मुझे गुस्सा आता है, एक बार बोलने पे समझ नहीं आता। बोल रहा हूँ जाओ यहाँ से। देखा अभी कैसे भागा वो, लातों के भूत बातों से नहीं मानते। अब यार इस शिप का क्या करे, इसके अंदर तो जाना ही होगा। shinchan चॉप मिंचन मेरी बात सुनो, हम सबको इस शिप के अंदर जाना होगा और जाकर देखना होगा कि इसके अंदर है क्या।
अरे नहीं, अगर बॉम्ब हुआ तो?
हुआ तो हुआ, पर जाना तो पड़ेगा ही, ये अपनी जॉब है, इससे मुंह नहीं फेर सकते। देखो हम सब लोग एक जगह पर नहीं ढूंढेंगे, तुम लोग अलग रास्ते जाओ, मैं अलग रास्ते जाता हूँ। पता नहीं गाइस इस शिप के अंदर क्या होगा, बस shinchan ने जैसा कहा वो ना हो, क्योंकि अगर बॉम्ब हुआ तो गड़बड़ हो सकती है। देखो ये तो है कंट्रोल रूम, पर यहाँ तो सब कुछ नॉर्मल ही लग रहा है, कोई ना कोई तो इस शिप को यहाँ पर लाया होगा। चलो कोई बात नहीं गाइस, ये जगह खाली है, दूसरी जगह जाकर देखते हैं। ओ हो हो, ये तो एक बैटल शिप है क्या? इस पर तो गन वगैरह भी लगी हुई है। वाह, ऊपर क्या हो सकता है, जाकर देखूं या नहीं? पहले यहाँ जाकर चेक कर लेते हैं नीचे क्या है। चलो चलो चलो। ओ, ओ, ओ भाई साहब, कोई नहीं कोई नहीं, यहाँ तो एक बोट भी रखी हुई है, शायद इमरजेंसी के लिए होगी। पीछे और क्या हो सकता है?
ओ, ओ भाई ये क्या है?
भाई साहब इतना सारा सोना, ये सब यहाँ कैसे आया? shinchan चॉप मिंचन जल्दी से आओ, देखो मुझे क्या मिला यहाँ पर। इतना सोना तो मैंने अपनी लाइफ में भी कभी नहीं देखा है, पूरी दुनिया का सोना यहीं पर जमा हो गया है क्या? अबे आओगे जल्दी। चलो गाइस वो लोग आ रहे हैं, तब तक मैं सर से बात कर लूं।
हाँ बोलो फ्रैंकलिन।
सर आप भरोसा नहीं करोगे, यहाँ पर मुझे ऐसी चीज मिली है ना जिसके बारे में हम में से किसी ने नहीं सोचा होगा।
ऐसा भी क्या मिला है तुम्हें?
यहाँ पर भर भर के सोना है। अच्छा हुआ किसी की नजर नहीं गई इस पे, वरना ये तो रातों रात चोरी हो जाता।
क्या बात कर रहे हो, सच्ची में वहाँ पर सोना है?
सर मजाक थोड़ी करूंगा मैं आपसे। आप एक काम करो, यहाँ पर बैकअप भिजवाओ और ये सारा सोना यहाँ से शिफ्ट करवाओ।
तुम एकदम सही बोल रहे हो, मैं अपनी टीम भिजवाता हूँ, वो सारा सोना वहाँ से उठा लेगी।
कुछ बड़ा भेजना उनके साथ, ट्रक वगैरह ऐसा कुछ।
अच्छा ठीक है।
चलो गाइस सर को तो बोल दिया है, पर जरा उन आलसियों को देखो, कब से बुला रहा हूँ, मेरी बात भी हो गई, पर नहीं, हमको तो आना ही नहीं है।
अरे ये लो ना आ गई, बताओ क्या हुआ है? अरे बाप रे ये क्या है?
क्यों shinchan झटका लगा? मुझे भी ऐसे लगा था।
फ्रैंकलिन भैया यहाँ तो बहुत सारा सोना ही।
आना मिंचन।
अरे मैं क्या बोलता हूँ, मेरी बात सुनो ना, हम लोग इसमें से थोड़ा सोना रख लेते हैं, इसको ही पता चलेगा और हमारा काम भी हो जाएगा, हम लोग बहुत अमीर हो जाएंगे।
हाँ तुम एकदम सही बोल रहे हो shinchan.
अरे नहीं shinchan भैया, हमें ऐसा नहीं करना चाहिए।
मिंचन तुम एकदम ठीक बोल रहे हो, shinchan लालच छोड़ दे, ये अपना काम है, ऐसी तो बहुत सारी चीजें मिलेंगी। इसका मतलब ये नहीं कि हम लोग चोरी कर ले, फिर तो पुलिस वाला बन के मतलब ही क्या हुआ।
अरे मैं तो बस हम सबके लिए सोच रहा था। ठीक है चलो छोड़ो, कोई बात नहीं, मैंने तो ऐसे ही बोला था।
अगली बार ऐसा कुछ दिमाग में भी मत लाना। अब बस हमें यहाँ पर इंतजार करना है, सर एक बैकअप टीम भिजवा रहे जो यहाँ से पूरा सोना लेकर जाएगी।
अरे क्या यार, सारा सोना लेकर चली जाएगी?
shinchan यार मैंने अभी तेरे को बोला तो फिर से शुरू हो गया।
अरे अच्छा ठीक है, मुझे माफ कर दो।
हाँ ठीक है ठीक है, चल कोई बात नहीं। तो गाइस वो लोग आके सोना लेकर जा चुके हैं। चलो एक बात तो समझ में आ गई, ये शिप यहाँ पर सोना देने आई थी। एक मिनट यार, ओ सर का कॉल है। हाँ बोलो सर।
मेरी टीम आई क्या वहां पर?
सर वो लोग आके सोना लेकर भी गए।
अच्छा ठीक है, चलो तुम भी सीधे यहाँ पर आ जाओ, फिर हम देखते हैं कि इसका क्या करना है।
बिल्कुल सर, जैसा आपका है।
एक बार शिप को और अच्छे से देख लेना।
सर मैंने पांच बार चेक कर लिया है।
ठीक है ठीक है।
अरे क्या फ्रैंकलिन भैया, आपने तो झूठ बोला।
अरे नहीं बोलता तो वो फिर से चेक करने को बोलते।
अरे वैसे क्या बोला है सर ने, मुझे भी तो बताओ।
सर ने हमें सीधा वहीं पर बुलाया है।
अच्छा ठीक है फ्रैंकलिन भैया, फिर तो हमें चलना चाहिए। अरे रुको ना मिंचन, क्या पता हमें यहाँ पर गिरा हुआ सोना मिल जाए और हमारा काम हो जाए।
कितना भी समझा दूं तुझे shinchan, तेरा लालच छूटेगा नहीं।
अरे मैं तो गिरे हुए सोने की बात कर रहा हूँ, वो यहाँ पर पड़े रहेगा, इससे अच्छा तो हमारे काम आ जाएगा ना।
चुपचाप यहाँ से निकलते हैं, इसी में हमारी भलाई है।
अरे यार वैसे देखा जाए तो shinchan सही बोल रहा था, क्या पता कहीं पर थोड़ा बहुत सोना पड़ा हो।
चुप यार, क्या तू भी shinchan की बातों में आ रहा है।
अच्छा ठीक है, मैं तो बस ऐसे ही बोल रहा था।
अब यहाँ से सीधा चलते पुलिस स्टेशन, पता नहीं सर उस सोने का क्या करेंगे।
अरे फ्रैंकलिन भैया, मुझे लगता है वो सारा सोना गवर्नमेंट को जाएगा, या फिर वो लोग पहले पता करेंगे कि कहाँ कहाँ से सोना गायब हुआ है और उन सबको लौटा देंगे।
हाँ वैसे ये भी हो सकता है, क्योंकि इतना सारा सोना कहीं ना कहीं से चोरी होकर ही आया होगा, वो भी एक जगह से नहीं, बहुत सारी जगह से।
पता नहीं इन लोगों ने कितने लोगों को लूटा है, उन लोगों ने कितनी मेहनत से ये जमा किया होगा और इन्होंने एक ही बारी में उड़ा दिया।
यही तो प्रॉब्लम है लोगों की, वो लोग कभी भी चोरी करने से पहले ये सोचते ही नहीं है कि ये चीज कितनी मेहनत से कमाई होगी उस सामने वाले ने।
अरे पर चोर की भी तो कोई मजबूरी होती है ना, वो ऐसे ही चोरी थोड़ी ना करता है।
जो इतनी चोरी करता है ना उसकी कोई मजबूरी नहीं होती, उसका लालच ही होता है।
हाँ ये बात भी ठीक है, कोई छोटी मोटी चीज चुराई हो तो समझ में भी आए, ये तो अरबों का सोना लग रहा है।
वो तो अभी पता चल जाएगा कहाँ से आया है और किसका है।
अरे वैसे एक बात सोचो ना, अगर इतना सारा सोना हमारे पास होता तो हमारी तो चांदी चांदी होती ना।
ये क्या बकवास कर रहा है तू, अगर इतना सारा सोना हमारे पास होता तो चांदी चांदी की होती, सोना सोना ही होता ना।
अरे मैं तो बस कहावत बोल रहा था।
तुझे कहावत समझ में आती है?
अरे हाँ आती है ना, मैं बहुत ही ज्यादा होशियार हूँ। तो फिर सुबह क्यों नहीं समझ में आई? अरे वो कहावत मैंने कभी सुनी नहीं थी ना, इसलिए।
अब ये कहावत कहावत छोड़ो और गाड़ी को थोड़ा स्पीड में भगाओ।
साहब यार चिंता मत कर, ये देख हम लोग पहुंच भी गए। पार्किंग यहीं पर कर देता हूँ। चलो अब जाते हैं सर के पास। ओ भाई साहब गाइस जरा देखो तो सही, ये जगह तो पूरी भर चुकी है सोने से। सर इसका अभी हम लोग क्या करने वाले हैं, कुछ पता चला उसके बारे में?
हाँ हमें थोड़ा बहुत पता चला है, ये सोना किसी माफिया को डिलीवर होने वाला था, पर वो कहीं पर अटक गए थे जिसके वजह से पहुंच नहीं पाए। और जब तक वो लोग वहां पर पहुंचते हमारी नजर उस शिप पर पड़ चुकी थी और ये बात उन्हें पता चल गई, इसलिए वो लोग वहां पर आए नहीं।
ओके अभी मैं समझा, चलो कोई नहीं।
वैसे एक बात बताओ, तुमने तो इसमें से कुछ लिया नहीं ना?
अरे सर यार हमारी ईमानदारी पर शक मत कीजिए।
अच्छा अच्छा ठीक है, मैं तो बस ऐसे ही पूछ रहा था। तुम लोग चिंता मत करो, तुम्हारे इस काम के बारे में मैं अपने सीनियर को बताऊंगा, वो बहुत ज्यादा खुश हो जाएंगे।
अरे सर प्लीज बताना, बहुत टाइम से हमारा प्रमोशन अटका हुआ है।
हाँ हाँ तुम एकदम सही बोल रहे हो, तुम प्रमोशन के हकदार हो और ये बच्चे भी।
सर आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
अरे पहले प्रमोशन होने तो दो, इतना खुश क्या हो रही हो?
हाँ वैसे फ्रैंकलिन shinchan एकदम सही बोल रहा है।
अरे नहीं नहीं सर ऐसा कुछ नहीं है, आप बस बात कर लेना उनसे।
ठीक है अभी निकलो।
हाँ बस जा ही रहे थे, चलो आ जाओ shinchan चॉप मिंचन।
एक मिनट, ये किसका कॉल आ रहा है? ये तो अननोन नंबर है।
हेलो, कैसे हो shinchan?
अरे मैं तो ठीक हूँ, आप बताओ।
मैं भी ठीक हूँ।
अरे एक मिनट, मैं तो आपको जानता ही नहीं हूँ, आप हो कौन?
वो सब छोड़ो, एक बात बताओ, तुम घर पर ही हो ना?
अरे तो इतने सुबह मैं कहाँ पर जाऊंगा?
अच्छा अच्छा ठीक है, एक काम करो, जरा घर के बाहर आओ, मैं तुम्हारा इंतजार कर रहा हूँ, मैं तुमसे मिलना चाहता हूँ और मेरे पास एक डील है, वो भी तुम्हारे फायदे की।
अरे क्या बात कर रही हो, मेरे फायदे की?
हाँ बस तुम जल्दी से आ जाओ।
अरे बाप रे, पता नहीं ये कौन होगा और वो भी इतने सुबह सुबह, और इसने मेरे फायदे की बात की है, मतलब कि करने वाला ही, तो मुझे जाकर चेक करना ही चाहिए। जरा जाकर देखता हूँ वो कौन होगा। और मुझे तो डरने की कोई जरूरत भी नहीं है, मैं एक पुलिस वाला हूँ, मैंने अपनी ट्रेनिंग ले रखी है, बस कोई मेरे साथ प्रैंक ना कर रहा हूँ। अरे बाप रे, ये लोग कौन है? इनको तो मैं देख भी पहली बार रहा हूँ।
कैसे हो shinchan, सब ठीक तो है ना?
अरे हाँ सब ठीक है, पर आप लोग गलती से तो यहाँ पर नहीं आ गई।
नहीं नहीं, हम इसी जगह पर आने वाले थे और हम तुम्हें ही ढूंढ रहे थे।
अरे मुझे ढूंढ रही थी, पर क्यों?
देखो मैंने तुम्हें कहा ना, मुझे अपना दोस्ती समझो और मैं यहाँ पर तुम्हारी तारीफ करने आया हूँ। मैंने सुना है कि तुमने कल बहुत बड़ा काम किया, बहुत सारा सोना ढूंढा है तुमने कल।
अरे बाप रे, ये तुम्हें कैसे पता चल गया?
तुमने हीरो वाला काम किया है, पता तो चलना ही था।
अरे मैं इतना भी कुछ खास नहीं हूँ।
नहीं नहीं, तुम बहुत खास हो। अब मेरी बात सुनो, अगर तुम मुझे बता दोगे कि वो सोना कहाँ पर रखा हुआ है तो मैं वो सोना ढूंढ के उसमें से तुम्हें बहुत सारा हिस्सा दूंगा, जिससे तुम बहुत ज्यादा अमीर हो सकते हो, नई गाड़ियां ले सकते हो, घर ले सकते हो, जो खाना चाहो वो खा सकते हो।
अरे तो क्या मैं उससे चोको चिप का पहाड़ खरीद सकता हूँ?
एक नहीं, तुम बहुत सारे पहाड़ खरीद सकते हो।
चलो मैं तुम्हें बता भी दूंगा कि वो जगह कहाँ पर है, पर तुम मुझे धोखा तो नहीं दोगे ना?
नहीं नहीं, अगर धोखा देना होता तो मैं तुम्हें किडनैप करके पूछता, मैंने तो तुमसे दोस्ती करके पूछा है।
अरे बात तो तुम एकदम सही बोल रही हो। ठीक है मैं तुम्हें बता दूंगा, वो रखा तो पुलिस स्टेशन में ही है।
पुलिस स्टेशन में कहाँ पर?
अरे वो पार्किंग वाली जगह पर, पर उसे ढूंढने के बाद मुझे भी थोड़ा देना।
बिल्कुल, क्यों नहीं, पर किसी को इस बारे में बताना मत।
अरे ठीक है बिल्कुल, और तुम लोग भी मत बताना वरना मेरी जॉब चली जाएगी।
जरूर, हम किसी को नहीं बताएंगे।
ठीक है चलो अभी तुम लोग जाओ यहाँ से, अगर फ्रैंकलिन भैया आ गए तो उन्हें पता चल जाएगा। मैं तुम लोगों से बाद में मिलूंगा और प्लीज मुझे धोखा मत देना, मैंने तुम्हें सब कुछ बता दिया है। अरे वाह क्या बात है, अगर मुझे इतना सारा सोना मिल गया तो हम लोग तो कुछ भी ले सकते हैं, मेरा तो पूरा परिवार अमीर हो जाएगा। मैं तो ढेर सारी गाड़ियाँ और ढेर सारे घर खरीदूंगा, उसके बाद मुझे जो खाना है मैं वो खाऊंगा। अब जल्दी से जाता हूँ, क्या पता वो लोग उठ गए होंगे तो मैं जाकर सो जाता हूँ, किसी को पता ही नहीं चलेगा, यही ठीक रहेगा मेरे लिए। अरे नहीं ये क्या, ये लोग तो जाग चुके हैं, मुझे जाके एक्टिंग करनी होगी। अरे ये लो फ्रैंकलिन भैया आप भी उठ गए, मैं कब से उठ के आपका इंतजार कर रहा था।
मैं तो कब से उठा हुआ हूँ, और तू बाहर क्यों गया था? मैंने तुझे देखा बाहर जाते हुए। कौन आया था बाहर?
अरे वो तो मेरा दोस्त आया था, उससे ही मिलने गया था।
तो गाइज यार आज के लिए इतना ही। अगर आपको जानना है कि इसके आगे क्या होने वाला है तो जल्दी से कमेंट करो पार्ट टू। और उसी के साथ अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करो, नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और मुझे FOLLOW कर लेना Instagram पर, आईडी स्क्रीन पर आ रही होगी या फिर डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। मैं मिलूंगा आपसे अपनी अगली वीडियो में। जय हिंद।